आपकी किस्मत से आपको क्या मिलने वाला है? कोई भी एक तस्वीर चुनिये इनना मश्कार दोस्तों जैमात अदी, जैश्री कुछना, हरहर महादेव कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं, आप सब खुश होंगे, सिहत मंद होंगे अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ रहे होंगे आज हम आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा टॉपिक लिकर आए हैं कि किस्मत से आपको क्या मिलने वाला है? आपके सामने दो तस्वीर हैं, दो नंबर हैं सबसे पहले अपने मन को शांत कीजिए, गहरी लंबी सांस लीजिए और फिर एक तस्वीर को चुन लीजिए अगर आपको तस्वीर चुनने में कोई कन्फीजन हो तो आप नंबर को भी चुन सकते हैं और फिर अपनी रीडिंग देख सकते हैं आपको लगे तो आप वीडियो को पॉस्ट करके अपना उप्शन चुन सकते हैं अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट वाक्स में जैमातादी, हरहर महादेव, जैश्री कृष्णा, ठैंक्स टो गॉर्ड जिसे भी आप मानते हैं उनके जैकारे लगाना बिल्कुल भी ना भूले चलिए हम बिनादेरे किये हुए वीडियो की शुरूआत कर लेते हैं जिसकिसी ने भी चुना है option number one को अगर आपने चुना है option number one और आप जानना चाहते हैं क्या है आपकी किस्मत में, ऐसा क्या है जो आपको मिलने वाला है दोस्तों हमने cards open किये हैं, आपके लिए देख रहे हैं टेरो कार्ड बता रहे हैं कि आपकी life में बहुत struggle आपने देखा है छोटी-छोटी सी चीज़ों के लिए भी आपको बहुत महनत करनी पड़ी है कई लोग ऐसे होते हैं, जिनें बैठे बिठाए ही सब कुछ मिल जाता है वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिनें अपने हर छोटी सी छोटी इक्षा को पूरा करने के लिए भी चार बार सोचना पड़ता है तो आपको बहुत संघर से देखना पड़ा है अपने जीवन में बहुत कम उम्र में आपको बहुत कुछ अनभाव मिला है तो आपको बहुत कम उम्र में बहुत सारा experience हुआ है अब आपकी किस्मत में दोस्तों बहुत सारी खुशियां लिखी हैं बहुत कुछ ऐसा है जो आपको मिलने वाला है आपने जो सपने देखे थे वो पूरे होने वाले हैं आपकी लाइफ में, आपकी जीवन में, वो सब कुछ मिलेगा आप जिसकी कल्पना भी नकी हो, बहुत सारी सफलता मिलने वाली है, आप बहुत महनती हैं, हम देख रहे हैं, आप बहुत परिश्रम करते हैं, बहुत महनत करते हैं, कोई भी काम एक बार में आपका होता ही नहीं काम में बहुत सारी रुकावटे आती हैं आपने महसूस किया होगा कि आपके जीवन में जो भी काम आप करने जाते हैं सो रुकावटें खड़ी हो जाती है एक परिशानी खत्म नहीं होती और दूसरी शुरू हो जाती है तो इस तरह से आप इन चीज़ों से बहुत जादा परिशान हो गए थी लेकिन आप अपने मन में हिम्मत नहीं हारते हैं हमेशा एक उमीद बना कर रखते हैं कि एक ना एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा तो अब आप ये मान लीजिए कि अब इशर ने जैसे आपके मन की बात सुन ली है इशर हर पल आपके साथ हैं हर अच्छे बुरे वक्त में कोई साथ दे या ना दे पर उपर वाले का साथ हर किसी को मिलता है तो अब आपके उपर उनकी कृपा होने वाली है किसमत से आपको सफलता मिलने वाली है आप अगर नौकरी की तलास कर रहे थे कोई इंटर्वी दिया है कोई जॉब की लिए आप तयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है आपका कहीं जॉब पक्का होने वाला है या तो फिर गवर्मेंट की तैयारी कर रहे थे कोई एक्जाम दिया है कोई इंटर्वी दिया है तो उसका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा जैसे खुशियां अब आपके दरवाजे पर आ चुकी हैं अब आपकी जीवन में बहुत सारी खुशियां आ रही हैं आपके परिवार में भी खुशहाली क माहौल रहेगा बहुत कुछ अच्छी खबर आपको जीवन में सुनने मिलेगी किसी का भी विवाय अगर नहीं हो रहा था तो वो भी अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है अब हम आपको एक और बात बताना चाहते हैं कि आपको छोटी-छोटी सी चीजों का द्हान भी डाल रखना होगा वो कौन सी चीज़े हैं आपको अपने जीवन का जीवन्स रैली जो है आपके दिन चरिया जो है उसको सिस्टमैटिक करने की जरुरत है चीजों समय पर करें बहुत जादा आप किसी भी काम को टाले नहीं कि क्योंकि जब आप किसी का म को टालत कि आप सुबह जल्दी उठेंगे, मंदिर जाएंगे, इसनानादी करने के बाद मंदिर में जाएं, दर्चन करें, घर में पूजा पाट करें, और मन को शांत करें, और पॉजिटिव रहें, सारा दिन पॉजिटिव रहना है, दूसरों के चहरे पर खुशी आपकी वज़े से जाएगी, सारे चीज़ें आपके मन मताविक होंगी, अगर आपको ऐसा लगता है, कि चीज़ें बिल्कुल भी आपके मन के हिसाब से नहीं हो रही है, आपके अनरूप नहीं हो रही है, तो बस आपको एक काम करना है, आपको अपने लिए लिए लिखना है, कि आपकी जीव पर लिखना है रोज लिखना है जब आप अपने लिए ऐसे अच्छी सकारात्म के विचार लिखते हैं तो यही चीज़ें आपके जीवन में होना शुरू हो जाती हैं उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा रीडिंग पसंद आई है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और कमेंट में माता दी राधी राधे जैज श्री कृष्णा जिसे भी आप मानते हैं उनकी लिए जैकारे जरूर लगाएं चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ अब हम बात करेंगे हैं आपके जीवन में बहुत सारी खुशहाली आ रही है किस्मत से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली है जो भी काम आप करने वाले हैं आपको एक महीनी के अंदर कोई बड़ी सफलता मिलेगी जी हाँ एक महीनी के अंदर हो सकता है एक मिलने वाली है जिस पर चल कर आप अपने जीवन को एक नई दिशा देंगी बहुत छोटे-छोटे से बदलाव करके आप अपने जीवन को बहुत ही अच्छा बहतर करने वाले हैं ऐसा लग रहा है कि घर परिवार की लोगों को साथ आपको मिल रहा है परिवार में खुशियो बहतर होना शुरू हो गई है हर किसी के जिन्दिगी में सुख और दुखाते रहते हैं लेकिन दुख के समय इंसान को हमेशा सीखना चाहिए और सुख के समय बहुत एहंकार ना करके बस इशर का ध्यान करते रहना चाहिए जब भी हो सके जितना हो सके धानपने करें दूसर भी देख रहे हैं हम कि आप बहुत परिश्रमी हैं आलस से नहीं करते हैं और अगर आप मैंसे किसी को भी ऐसा लगता है कि आलस से हावी हो जाता है फिर आपका कुछ भी करने का मन नहीं करता है आपको ऐसा लगता है कि कितना ही करते जाएं लेकिन दूसरों को बहुत सफलता म मिलती है तो कई बार अनुभव मिलता है कई बार एक सीख मिलती है कि हमने ये गलती की है अब हमें नहीं करना है तो आप अगर कुछ भी कर रही हैं हमेशा मन में सकारात्मक विचार के साथ करें इश्वर से कहें कि आप हमारा साथ दें आप हमें रास्ता दिखाएं और फिर कि इसी काम की शुरुआत करें आप देखेंगे कि जीवन में सब कुछ ठीक होता चला जाएगा जिन लोगों के जीवन में बहुत जादा समस्याएं होती है तो आप मान लीजी कि अब जीवन में बहुत अच्छा समय आने वाला है जब लोग आपकी बुराई करने लगें जब आ अहसर का पूरा पूरा लाव उठाएं नए नए आई कि श्रोत मिलने वाले हैं ऐसा भी लग रहा है कि किसी के साथ आप पार्टनर्शिप में बिजनस करने वाले हैं अगर ऐसा कर रहे हैं तो आपको एक बात याद रखनी है कि पूरी तरह से जानकारी है हासिल कर लें कितना ही अपना क्यों नहों लेकिन जब भी आप किसी काम की शुरुआत करें तो पूरी पेपर कागज लिखा पड़ी के साथ ही करें फिर आपको सफलता भी मिलेगी और कोई आपको धोखा नहीं दे पाएगा आप दिख रहा हैं मैं टेरुकार्ट बता रहे हैं जीवन में बार-बार आपको धोखे मिलते हैं तो इनी सबसे बचने के लिए थोड़ा सा अधानी बरतनी होगी अब आपको लेंदेन को लेकर कभी भी लापरवाही नहीं करनी है और साधानी बरतनी है अपनी कागजात संबंदी किसी भी डॉक्युमेंट को अच्छे से रखें वो दब हविशी की चिंदा करके आप अपने बरतमान को खराब ना करें इश्वर ने सब को सब कुछ दिया है आपको भी सब कुछ मिलेगा उमीद है आज की रेटिंग पसंद आये होगी चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जै माता ये श्री क्रिष्णा